नमस्कार दोस्तों, मैं अजय सिंह आपका स्वागत करता हूं SSC maker के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों इस Video में आपको बताऊंगा reasoning के पांच अति महत्वपूर्ण प्रश्न दोस्तों जो सभी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। दोस्तों आप कोई सा भी Exam देंगे तो आपके पेपर में ये सब प्रश्न बार बार देखने को मिलेंगे और इन प्रश्नों को दोस्तों Solve करने के लिए मैं आपको आसान ट्रिक भी बताऊंगा जिसकी सहायता से दोस्तों आप इन प्रश्नों को बिना पेन उठाए मात्र दो सेकेंड के अंदर में ही Solve कर लेंगे। तो आइए दोस्तों देखते हैं reasoning के पाँच अति महत्वपूर्ण प्रश्न। देखिए दोस्तों पहला प्रश्न है, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये प्रश्न बहुत बार पेपर में पूछा जा चुका है। देखिए इस प्रश्न को आपको Solve कैसे करना है आपको बता रहा हूं। देखिए प्रश्न कह रहा है नीचे दी गई श्रृंखला में गलत पद ज्ञात करें। ठीक है, ये आपकी जो सीरीज दी गई है ना, इसी में आपको एक संख्या गलत दोस्तों दी गई है, उसी को आपको पता लगाना है कि कौन सी संख्या गलत दी गई है। तो सबसे तो पहले देखेंगे दोस्तों ये सीरीज कैसी है। तो सीरीज में जो संख्या है दोस्तों, पहला है पच्चीस, उसके बाद क्या है छत्तीस, उनचास, इक्यासी, एक सौ इक्कीस, एक सौ उनहत्तर, दो सौ पच्चीस। अगर जो दोस्तों आप ध्यान से देखें सारे संख्याओं को तो सभी संख्याएं वर्ग है, स्क्वायर है, क्या है, वर्ग है। तो जब वर्ग है तो दोस्तों हम क्या करते हैं, इनका अंतर हम सीरीज में नहीं देखेंगे। ठीक है, अभी अंतर कुछ नहीं देखना है। क्या देखना है दोस्तों, पहले तो हम देखेंगे कितनी संख्याएं इसमें वर्ग हैं, कौन किस कौन किसका वर्ग है। ठीक है, तो ये पच्चीस है दोस्तों, क्या है ये, ये पाँच का स्क्वायर है। किसका स्क्वायर है, पाँच का स्क्वायर है। और ये दोस्तों छत्तीस है, ये किसका स्क्वायर है, छः का स्क्वायर है। और ये दोस्तों उनचास है, ये किसका स्क्वायर है, ये सात का स्क्वायर है। और ये दोस्तों इक्यासी है, ये किसका स्क्वायर है, तो ये नौ का स्क्वायर है। कि, किसका स्क्वायर है, इक्यासी, नौ का, नौ गुणे नौ करेंगे तो इक्यासी हो जाएगा। और एक सौ इक्कीस है दोस्तों, ये किसका स्क्वायर है, तो ये ग्यारह का स्क्वायर है। और एक सौ उनहत्तर है दोस्तों ना, वन सिक्स नाइन, ये किसका स्क्वायर है, तो ये तेरह का स्क्वायर है। स्क्वायर का मतलब क्या होता है, तेरह गुणे तेरह, तेरह तेरह हम एक सौ उनहत्तर। ठीक है, उसके बाद क्या है दोस्तों दो सौ पच्चीस है, ये किसका स्क्वायर है, ये पंद्रह का स्क्वायर है। तो दोस्तों आप बताइए, ये तो सीरीज सभी स्क्वायर ही है, तो इसमें आपको गलत कुछ तो दिख ही नहीं रहा है। लेकिन इसमें गलत क्या है दोस्तों, अब मैं बता रहा हूँ आपको। अगर जो दोस्तों आप फिर से आप ध्यान से देख रहे हैं दोस्तों, तो जो संख्याएं जो स्क्वायर दी गई हैं, तो इसमें आप क्या देखेंगे, कौन सम का स्क्वायर है, कौन विषम का स्क्वायर है। तो पांच देखेंगे दोस्तों क्या है, विषम है। छः ये क्या है, ये सम है। सात क्या है, विषम है। नौ क्या है, विषम है। ग्यारह क्या है, विषम है। तेरह क्या है, विषम है। पंद्रह क्या है, विषम। विषम संख्या कौन संख्या होती है दोस्तों, जो सम संख्या से यानी कि दो से विभाज्य न हो। जो दो से विभाज्य नहीं होंगी दोस्तों वो क्या हो जाएंगी, विषम संख्या हो जाएंगी। जैसे छः है, ये दो से विभाज्य है, तो ये विषम संख्या नहीं, ये सम संख्या हो गया। ठीक है, पाँच है, दो से विभाज्य है नहीं है, दो से विभाजित नहीं होगी, जो से जिसमें दोस्तों दो से भाग नहीं जाता है उसे हम विषम संख्या कहते हैं। ठीक है, पाँच में दो से भाग जाएगा नहीं जाएगा, सात में दो से भाग करेंगे पूरा पूरा विभाजित होगा नहीं होगा, नौ में भी अगर जो देखें तो नहीं होगा। तो इसमें क्या हो जाएगा दोस्तों, एक संख्या क्या है, सम है, कौन है, वो है दोस्तों छः, छः है ना, ये छः का स्क्वायर छत्तीस जो है ये सम संख्या का स्क्वायर है। अगर जो ऐसे भी नहीं देख रहे हैं तो आप देखें दोस्तों तो गैप देख ले तो पाँच दो सात होगा, सात दो नौ, नौ दो ग्यारह, ग्यारह दो तेरह, तेरह दो पंद्रह, ऐसे भी देखें तो यहाँ छः आपका क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा। लेकिन सम विषम अगर जो देखें दोस्तों तो क्या हो जाएगा, ये छत्तीस जो है ना, ये छः का स्क्वायर यानी सम संख्या का स्क्वायर है और बाकी सब विषम संख्या के स्क्वायर है। तो यही क्या हो जाएगा दोस्तों, श्रृंखला में गलत पद हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका दोस्तों डी सही हो जाएगा। जहां कहां छत्तीस दिया गया है, कहां पे, तो ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है, आपका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। तो इस टाइप के दोस्तों कभी भी प्रश्न आए तो आप ऐसे लिख लेंगे या देख लेंगे कि कौन किसका स्क्वायर है, लिखने की भी आपको जरूरत नहीं है। एक बार और समझा देता हूं, अगर जो आप ध्यान से देखें तो ये पाँच का स्क्वायर, इसको लिखने के लिए जरूरत नहीं है, मैं आपको समझाने के लिए दोस्तों लिखा हूं, आप पेपर में लिखेंगे नहीं, बस इसे सोचेंगे। पाँच का स्क्वायर है, छः का स्क्वायर है, सात का, नौ का, ग्यारह का, तेरह का, पंद्रह का, तो आपके दिमाग में तुरंत आ जाएगा ये छत्तीस है, छः का स्क्वायर है, बाकी सब विषम संख्या का स्क्वायर है, ठीक है। तो ये छः सम, सम संख्या का स्क्वायर है, तो यही आपका क्या हो जाएगा, छः का स्क्वायर छत्तीस होता है, तो छत्तीस आपका अलग हो जाएगा, यानी गलत पद हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। इस टाइप के दोस्तों कभी भी पेपर में प्रश्न आए तो आप ऐसे Solve करेंगे। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को एकदम अच्छे से समझ गए होंगे, पेपर में आएगा तो आप अच्छे से Solve कर लेंगे। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, दूसरा प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बहुत बार पूछा जा चुका प्रश्न है। इस टाइप के कभी भी प्रश्न है, ये तो प्रश्न कई बार पूछा जा चुका है और इस टाइप के भी प्रश्न आपके पेपर में आगे आता है तो आप कैसे Solve करेंगे मैं आपको समझा रहा हूं। देखिए प्रश्न कह रहा है दोस्तों, शब्द साइकोलॉजी लिखा है, P S Y C H O L O G Y, ठीक है, कि अक्षरों से कौन सा शब्द बनाया जा सकता है, कि अक्षरों से कौन सा शब्द बनाया जा सकता है ना कह रहा है। तो इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो ऑप्शन से हम Solve इसको करते हैं, ठीक है। आपको अपने मन से कुछ नहीं सोचना है, बस ऑप्शन देखना है, Solve कर देना है। क्या करना है, तो कौन सा कह रहा है ना शब्द बनाया जा सकता है, तो पहला क्या लिखा है, ग्लूकोज लिखा है। ग्लूकोज में दोस्तों क्या है, जी है, तो साइकोलॉजी में देखेंगे जी का ही है, तो हाँ जी है साइकोलॉजी में, लास्ट में देख रहे हैं ना यहाँ पे जी है। उसके बाद क्या है, यल है, यल है साइकोलॉजी में, एल भी है। उसके बाद क्या है, यू है। साइकोलॉजी में कहीं आपको यू दिख रहा है, नहीं दिख रहा है ना यू, तो पहला क्या होगा, पहला यानी जो शब्द है ये नहीं बनाया जा सकता। क्यों नहीं बनाया जा सकता, क्योंकि ग्लूकोज में यू है लेकिन साइकोलॉजी में यू नहीं है। क्या करना है दोस्तों, इसी में से आपको अक्षर ढूंढना है, सारे अक्षर जब मिल जाएंगे वही वर्ड हो जाएगा आपका, बनाया जा सकता है, ठीक है। आगे देखेंगे, पहला तो हो गया, क्या हो गया, पहला गलत हो गया क्योंकि इसमें यू है और साइकोलॉजी में यू नहीं है तो नहीं बनाया जा सकता। दूसरा है अपोलॉजी लिखा है ना, अपोलॉजी, ठीक है। तो अपोलॉजी में क्या क्या है दोस्तों, ए है, तो देखेंगे साइकोलॉजी में ए है, तो दोस्तों साइकोलॉजी में कहीं पे भी आपको ए नहीं दिख रहा है, साइकोलॉजी में ए दिख रहा है, P H P S Y C H O L O G Y लिखा है ना, ए कहीं पे भी नहीं दिख रहा है, तो ये भी क्या हो जाएगा दोस्तों, नहीं बनाया जा सकता है। ये बनाया जा सकता है, नहीं बनाया जा सकता क्योंकि ए इसमें साइकोलॉजी में है ही नहीं। उसके बाद दोस्तों क्या है, साइकी लिखा है ना, P S Y C H E, ये तीसरा देखेंगे तो इसमें देखिए दोस्तों, आपको समझाने के लिए इतना ले रहा हूँ टाइम, लेकिन अब जब Solve इसको करेंगे तो टाइम नहीं लगेगा, ठीक है। तो इसमें साइकी में क्या लिखा है, P S Y C H E, ठीक है। तो देखेंगे पी एस वाई, देखेंगे पी भी है, एस भी वाई, ठीक है, P S Y C H भी है, सी एच भी है, ई, उसके बाद लास्ट में क्या है, ई। तो साइकोलॉजी में देखिए दोस्तों कहीं आपको ई दिख रहा है, ई भी नहीं दिख रहा है, तो क्या हो जाएगा दोस्तों, तीसरा यानी ऑप्शन नंबर सी भी क्या है, गलत है, ये शब्द नहीं बनाया जा सकता, साइकी भी नहीं बनाया जा सकता है। उसके बाद दोस्तों कौन सा बच गया आपका, पहला गलत हो गया, दूसरा गलत हो गया, तीसरा गलत हो गया। अब चौथा दोस्तों आप क्या करेंगे, चौथा अगर जो तीन गलत हो गए तो चौथा आपको पेपर में मिलाने की जरूरत नहीं है, चौथा आपका ऐसे ही सही हो जाएगा, ठीक है, मिलाने की भी जरूरत नहीं। पेपर में अगर जो आपको तीन गलत दिख गए तो चौथा मिलाइएगा नहीं, तुरंत आंसर टिक करिएगा, आगे बढ़ जाइएगा, ठीक है, क्योंकि चौथा आपके ऑप्शन के अलावा कोई ऑप्शन है नहीं, तो यही आपका सही भी हो जाएगा। अब आपको मिला के भी दिखा दे रहे हैं। उसके बाद क्या है दोस्तों, स्कूल है, स्कूल में क्या है, यस है। साइकोलॉजी में देखेंगे कहाँ है दोस्तों, यस है ना, यस यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, ठीक है, यस दिख गया। उसके बाद क्या है, सी है, तो सी देखेंगे दोस्तों तो सी भी आपको यहाँ पे देख लीजिए दिख रहा है ना, सी। उसके बाद क्या है, यच है, तो यच भी दोस्तों आपको दिख रहा होगा, यच यहाँ पे है, ठीक है, यच भी दिख गया। उसके बाद डबल ओ लिखा है ना, तो यहाँ पे देखिए एक ओ यहाँ पे है, एक ओ यहाँ पे, डबल ओ भी हो गया। उसके बाद क्या है, यल है, तो यल भी आपको दोस्तों दिख रहा होगा, यल यहाँ पे, ठीक है। तो क्या हो गया, स्कूल एक ऐसा शब्द है जो साइकोलॉजी से बनाया जा सकता है, जो कि ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है, और ऑप्शन नंबर आपका डी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। इस टाइप के दोस्तों कभी भी प्रश्न आए तो ऑप्शन से आप देखेंगे, ढूंढेंगे, और जो दोस्तों जल्द से जल्द आप क्या करेंगे, तुरंत एक एक वर्ड देखेंगे, तुरंत आपको अक्षर दिखने लगता है दोस्तों कौन अक्षर किसमें है, और उसके बाद से तुरंत आप इसका आंसर दे लेंगे। तो इसका कौन सा आंसर सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों इस टाइप के कभी भी पेपर में प्रश्न आएगा तो आप Solve कर लेंगे, गलत नहीं करेंगे, क्योंकि दोस्तों इसका आसान तरीका यही होता है, और ये प्रश्न पेपर में बहुत बार पूछा जा चुका है। तो दोस्तों आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं, तीसरा क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन देखिए, तीसरा क्वेश्चन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इस टाइप के भी पेपर में बार बार प्रश्न पूछे गए हैं और यह भी प्रश्न पूछा गया ही है। देखिए प्रश्न कह रहा है दोस्तों, निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से प्रश्न चिन्ह, यानी प्रश्न चिन्ह क्या होता है, प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर आने वाली संख्या को चुनिए। तो प्रश्न चिन्ह है कहाँ, देखेंगे दूसरे वाले में, यहाँ पे दोस्तों प्रश्नवाचक चिन्ह दिया गया ना, यहीं पे आपको बताना है कि कौन सी संख्या भरी जाएगी। तो दोस्तों इस टाइप के कभी भी प्रश्न आए तो आपको कैसे Solve करना है मैं आपको बता दूं। जब प्रश्नवाचक चिन्ह यहाँ पे पूछ रहा है तो पहले वाले में देखेंगे दोस्तों कि ये 207 कैसे आया है, 16 और 7 को मिला के। क्या हुआ है दोस्तों, 16 और 7 को मिला के ना आया है 207, तो ये कैसे आया है, तो पहले देखेंगे, तो देखेंगे दोस्तों हम क्या करेंगे, 16 और 7, 16 7 का गुणा करेंगे तो 207 नहीं आएगा। क्या होगा, 16 गुणे 7 करेंगे तो 207 थोड़ी ना होता है, 16 7 112 होता है, तो क्या होगा, 207 नहीं आएगा। तो अब हम क्या करेंगे दोस्तों, फिर हम स्क्वायर करेंगे, 16 का स्क्वायर फिर करेंगे तो 16 का स्क्वायर कितना हो जाएगा दोस्तों, 16 16 हम कितना होता है दो सौ छप्पन, टू फाइव सिक्स, सोलह सोलह हम कितना हो जाएगा दो सौ छप्पन। फिर देखेंगे दोस्तों दो सौ छप्पन हो रहा है, यहाँ दो सौ सात दिया है। फिर इस सात को क्या करेंगे, सात का स्क्वायर इसमें से घटा लेंगे। सात का स्क्वायर दोस्तों क्या हो जाएगा, सात सत्ते उनचास, इसमें से हम उनचास घटाएंगे। क्या करेंगे, सोलह का स्क्वायर करके सात का स्क्वायर घटा देंगे, ठीक है, यानी कि पहले का स्क्वायर करके दूसरे का स्क्वायर घटाएंगे। फिर देखेंगे तो दोस्तों यानी छः इधर छः में से आप नौ घट नहीं जाएगा, एक कैरी लेंगे यानी हासिल लेंगे तो क्या हो जाएगा, सोलह में से नौ हो जाए सात हो जाएगा, फिर चार में से चार जाए यहाँ पे चार बचा जीरो हो जाएगा, उसके बाद क्या हो जाएगा यहाँ पे दो हो जाएगा, दो सौ सात। क्या आ जा रहा है, दो सौ सात आ जा रहा है। कैसे आ रहा है दोस्तों, सोलह का स्क्वायर किए माइनस क्या कर दिए, सात का स्क्वायर कर दिए, दो सौ छप्पन में से उनचास को घटा दिए तो दो सौ सात आया है, ठीक है। तो यही प्रक्रिया दोस्तों हम क्या करेंगे, इसके साथ भी करेंगे, पच्चीस का स्क्वायर करके माइनस इक्कीस का स्क्वायर कर देंगे तो देखेंगे जो आंसर आएगा वही आपका आंसर हो जाएगा। पच्चीस का स्क्वायर दोस्तों क्या होता है, पच्चीस गुणे पच्चीस यानी कि छह सौ पच्चीस होता है। कितना होता है, छह सौ पच्चीस। और इक्कीस का स्क्वायर दोस्तों क्या होता है, इक्कीस गुणे इक्कीस चार सौ इकतालीस होता है ना, तो 441 इसमें से क्या कर लेंगे दोस्तों, माइनस कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे पाँच में से एक जाएंगे तो कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, और यहाँ पे दो में से चार नहीं जाएगा, एक हासिल ले लेंगे, बारह में से चार जा आठ हो जाएगा, पाँच में से चार फिर जाएगा तो एक हो जाएगा, यानी कितना हो गया दोस्तों एक सौ चौरासी। छः सौ पच्चीस में से चार सौ चौरा, चौ, चार सौ इकतालीस दोस्तों घटा दिए तो कितना हो गया एक सौ चौरासी। एक सौ चौरासी क्या हो जाएगी दोस्तों, यहाँ जो प्रश्नवाचक चिन्ह है यहाँ पे एक सौ चौरासी आएगा। एक सौ चौरासी किस ऑप्शन में दिया गया है दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी में दिया है। आपका ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को भी एकदम अच्छे से समझ गए होंगे। देखिए प्रश्न में क्या था दोस्तों, एक बार और समझा देता हूं। ये सोलह का स्क्वायर माइनस सात का स्क्वायर किए तो कितना आ गया, दो सौ सात आ गया। पच्चीस का स्क्वायर माइनस इक्कीस का स्क्वायर किए रहेंगे तो कितना आ जाएगा दोस्तों, एक सौ चौरासी, जो कि ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है। आपका ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। इस टाइप के दोस्तों कभी भी प्रश्न आएगा तो आप ऐसे Solve करेंगे, ठीक है। और एक और चीज बता दूं दोस्तों, इसमें क्यूबिक भी आता है। कभी कभी ये तो स्क्वायर से रिलेटेड रहा, कभी कभी छोटे संख्याओं का Cube देता है, इतने बड़े संख्या का Cube नहीं देता, ठीक है। छोटे संख्याओं का जब Cube भी दे देगा, Cube में से Cube कुछ संख्या का Cube घटा के और यहाँ पे लिख देता है, तो वही इस प्रक्रिया इसमें भी करते हैं। तो स्क्वायर से रिलेटेड रहा, Cube से भी रिलेटेड प्रश्न आते हैं, उसको दोस्तों मैं नेक्स्ट पार्ट में करा दूंगा, ठीक है। ये देख लीजिए, अगला प्रश्न देख लीजिए, ये चौथा प्रश्न भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मिरर इमेज से बार बार पूछा जाता है मिरर इमेज। देखिए मिरर इमेज के प्रश्नों को दोस्तों आप कैसे Solve करेंगे, आसान तरीका बता रहा हूं। देखिए दी गई प्रश्न आकृति का सही दर्पण प्रतिबिंब चुने। सही दर्पण प्रतिबिंब चुनने के लिए कह रहा है ना, प्रश्न आकृति कौन है, ये प्रश्न आकृति है। और दर्पण देखते हैं दोस्तों, दर्पण से रिलेटेड प्रश्न आता है, दर्पण लगा कहाँ है, तो ये जो ए बी रेखा दोस्तों दिख रहा है ना, ये ए बी रेखा ये, तो यहाँ पे दर्पण नीचे लगा है, ठीक है। कभी-कभी दर्पण इस साइड में भी लगा रहता है, तब आप कैसे Solve करेंगे वो भी बताया हूँ, ठीक है, पिछले वीडियो में बताया हूँ, आगे भी आपको बता दूंगा। पहले इसको देखिए, दर्पण इसमें कहाँ लगा है, दर्पण इसमें नीचे लगा है। तो दोस्तों दर्पण क्या होता है, दर्पण में आप कोई सा भी ऑब्जेक्ट यानी इमेज देखते हैं तो उसका उल्टा फिगर बनता है, ठीक है। क्या होता है, उल्टा बनता है। अगर जो दर्पण में दोस्तों आप बायां हाथ उठाएंगे तो उस दर्पण में आपको दिखेगा कि दाहिना हाथ उठाए, ठीक है, ऐसे आप देख सकते हैं, नहीं अगर जो जानते होंगे तो।
दर्पण में क्या होता है, कभी भी उल्टा फिगर। तो इसमें दोस्तों, इस प्रश्न में क्या होगा दोस्तों, प्रश्न में भी वही होगा, यानी कि दोस्तों ये जो आपको एरो दिख रहा है ना, ये ऊपर की तरफ दिख रहा है ना, और यहाँ दर्पण लगा है ना, तो ये एरो कहाँ आ जाएगा, नीचे की तरह आ जाएगा। ये जो दोस्तों त्रिभुज जो दिख रहा है ना, ऊपर की तरफ दिख रहा है ना, ऐसे दिख रहा है ना दोस्तों, ये त्रिभुज ऐसे, तो दर्पण में क्या हो जाएगा, ऐसे दिखेगा, ठीक है, ऐसे नीचे की तरफ दिखने लगेगा। ये चीज आपको ध्यान रखना है। और एक और चीज इसमें क्या नोटिस करने वाली चीज है, ये जो दोस्तों दिख रहा है ना दो नुकीला, तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, ये नीचे की तरफ ऐसे दिखने लगेगा, ठीक है, ऐसे दिखेगा। तो इस बात का भी ध्यान रखें। तो चलिए देखते हैं कि किसमें एरो नीचे की तरफ है, ये एरो ऊपर की तरफ है दाहिने साइड में, तो एरो किसमें, तो एरो दोस्तों देखिए ऑप्शन नंबर ए में भी दिख रहा है नीचे की तरफ, ऑप्शन नंबर बी में ऊपर की तरफ दिख रहा है, तो ऑप्शन नंबर बी होगा नहीं। ऑप्शन नंबर सी दोस्तों देखेंगे तो ऑप्शन नंबर सी में भी एरो है नीचे की तरफ, उसके बाद से एरो ऑप्शन नंबर डी में भी एरो नीचे है। उसके बाद क्या देखेंगे दोस्तों, जल्दी से जल्दी देखते रहेंगे, ठीक है। ऑप्शन नंबर ये देखेंगे त्रिभुज, त्रिभुज किसमें नीचे की तरफ है, इसका दर्पण इमेज कैसे बनेगा दोस्तों, ऐसे बनेगा। तो ऑप्शन नंबर ए में अगर जो दोस्तों देखें तो ए में ऊपर की तरफ है, तो ये होगा नहीं। क्यों नहीं होगा, क्योंकि ये ज्यो का त्यों लिख दिया, दर्पण में क्या होता है, उल्टा बनता है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे गलत हो गया। उधर तो पहले देखे तो ऑप्शन नंबर बी गलत हो गया था। अब बचा क्या दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी और डी बच गया। देखिए ऑप्शन नंबर सी और डी बचा है। अब इसमें देखना है, आपका ए भी गलत हो गया था, बी भी गलत हो गया, ठीक है। अब क्या देखना है, और दोनों में देखेंगे दोस्तों तो यहाँ पे त्रिभुज भी सही है और एरो भी सही है, इसमें भी त्रिभुज भी सही है, एरो भी सही है। अब क्या बताया दोस्तों, ये जो आपका है ना ये चीज, ये चीज देखेंगे कि किसमें है, तो ये चीज देखेंगे दोस्तों तो दोनों में आपको दिख रहा होगा, दोनों में ऐसे दिख रहा है ना। तो ये देखिए दोस्तों, ये जो आपका है, ये जो फिगर, ठीक है, ये भी क्या हो जाएगा ना, ये भी जस्ट इसका उल्टा बनेगा। जस्ट उल्टा मतलब कैसे बनेगा दोस्तों, ये जो चीज है ना ये, और ये आपका जो खुला हुआ पार्ट है, ये खुला हुआ पार्ट तो इधर ही रहेगा, लेकिन ये जो आपका जो एरो वाला ये चीज दिख रहा है ना, ये नीचे आ जाएगा। तो देखिए इस टाइप से अगर जो ध्यान से देखे दोस्तों तो ये क्या हो जाएगा, ये जो आपका है दोनों तरफ से यहाँ पे देखिए, ये चीज ध्यान पे देखिए, ये जो चीज है ना, पहले एक बार अच्छे समझा देता हूं। यहाँ पे देखिए ये जो आपको दिख रहा है ना ये चीज, ये भी इसी साइड में रहेगा। तो ये किस साइड में है, तो ये देखेंगे ऑप्शन नंबर सी में ही दिख रहा है। ऑप्शन नंबर क्या कर रहा है दोस्तों, यहाँ पे डी में देखेंगे तो उल्टा कर दे रहा है, तो यहाँ पे ये नहीं होगा, ये जस्ट ऐसे ही रहेगा। तो ये किस ऑप्शन में दिख रहा है, ऑप्शन नंबर आपको सी में ही दिख रहा है, यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी में ही दिख रहा है, ऑप्शन नंबर डी में नहीं दिख रहा है। ऑप्शन नंबर डी में क्या कर रहा है, इसको पलट दे रहा है। ये दर्पण अगर जो इस साइड में लगा रहता तो ये ऐसे होता, लेकिन ऐसे नहीं दिखा रहे हैं ना दोस्तों। तो इसमें किसमें दिख रहा है, ऑप्शन नंबर सी में देखिए ध्यान से, तो ऑप्शन नंबर सी में दिख रहा है। तो आपका ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। क्यों सही होगा, एक बार और समझ लीजिए। ये जो दोस्तों इमेज है ना, ये चीज यहाँ पे अगर जो नहीं समझ पा रहे तो ये चीज, ये जो कॉर्नर पे है तो ये कहाँ चला जाएगा, ऊपर पे आ जाएगा। तो ऊपर पे देखेंगे दोस्तों किस ऑप्शन में, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे देखिए कहाँ पे, ऑप्शन नंबर सी में दिख रहा है। क्यों दिख रहा है एक बार और समझा देता हूँ दोस्तों।
ये जो इमेज है देखिए, ये ऐसे जो बना है, ऐसे जो बना है, ये कहाँ आ जाएगा दोस्तों, ये नीचे है तो यहाँ ऊपर पे आ जाएगा ना दर्पण में, तो इसी में देखेंगे दोस्तों तो ये वाला ऐसे दिख रहा है, तो ऐसे आपका ये क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। इस टाइप के दोस्तों कभी भी प्रश्न आए तो छोटी छोटी चीजों को आप थोड़ा सा ध्यान करेंगे। पहले तो दोस्तों इनको एरो देखेंगे, फिर त्रिभुज देखेंगे, उसके बाद ये वाला पोर्शन देख लेंगे या ये वाला पोर्शन देखेंगे, ठीक है। तो ये वाला दोस्तों जब पोर्शन देखें तो ये वाला पोर्शन कहाँ पे है, यहीं पे है। ऑप्शन नंबर आपका डी में देखेंगे तो नहीं पे है, यहाँ पे नहीं दिया है, तो किस ऑप्शन में दिया गया है, ऑप्शन नंबर सी में। तो आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सी सही हो जाएगा। जब कभी भी दोस्तों प्रश्न आए तो आप इसको ऐसे Solve करेंगे। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को भी एकदम अच्छे से समझ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, पांचवा प्रश्न, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न, बार बार पूछा जाने वाला प्रश्न है। इस प्रश्न को दोस्तों आप कैसे Solve करेंगे। प्रश्न कह रहा है दोस्तों दिए गए विकल्पों में से लुप्त अंक ज्ञात कीजिए। लुप्त अंक मतलब क्या होता है दोस्तों, मिसिंग नंबर। कहाँ है मिसिंग नंबर, देखिए प्रश्नवाचक चिन्ह दिख रहा है ना, यहीं पे आपको बताना है कि कौन सी संख्या भरी जाएगी। तो इस टाइप के कभी भी प्रश्न आए तो आप कैसे दोस्तों Solve करेंगे बिना पेन उठाए सेकंडों में। तो उसके लिए क्या करेंगे दोस्तों आपको बता दूं, पहले तो देखेंगे दोस्तों संख्याएं चार है, उसके बाद क्या है सात है, ग्यारह है, चौंसठ है, तीन सौ तैंतालीस है। तो अगर जो दोस्तों ध्यान से देखें तो ये अंतर नहीं देखेंगे, चार तीन सात, सात चार ग्यारह ऐसे नहीं, उसके बाद इतना अंतर, उसके बाद इतना अंतर, अंतर नहीं देखेंगे, ठीक है। तो क्या करेंगे इसके लिए आमने सामने देखेंगे। चार के सामने दोस्तों कौन सी संख्या है, चौंसठ है। तो चार का, का चौंसठ से किस प्रकार संबंध है, तो चार का दोस्तों Cube क्या होता है, चार चौको सोलह, सोलह चौको चौंसठ होता है। क्या होता है, चौंसठ होता है। फिर दोस्तों सात के सामने क्या है, तीन सौ तैंतालीस है। सात के सामने क्या है, तीन सौ सैंतालीस, यानी सात का Cube क्या होता है, सात सत्ते उनचास सत्ते तीन सौ तैंतालीस, क्या होता है सात का Cube. यानी ये क्या कर रहा है, उसके जिसके सामने जो संख्या है दोस्तों, संख्या के सामने उसका Cube कर दे रहा है। तो ग्यारह है, ग्यारह के सामने दोस्तों क्या देखेंगे, ग्यारह के सामने क्या है, प्रश्नवाचक चिन्ह है। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, ग्यारह का भी हम क्या कर देंगे, Cube कर देंगे। तो ग्यारह का Cube कितना होता है, ग्यारह गुणे ग्यारह गुणे ग्यारह, ग्यारह ग्यारह हम एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस में ग्यारह से गुणा करेंगे तो हो जाएगा तेरह सौ इकतीस। क्या हो जाएगा, तेरह सौ इकतीस। तो यहाँ प्रश्नवाचक चिन्ह पे दोस्तों क्या भरा जाएगा, तेरह सौ इकतीस भरा जाएगा। तेरह सौ इकतीस किस ऑप्शन में है, तो ऑप्शन नंबर सी में है। आपका ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। तो ये प्रश्न किस टाइप का रहा दोस्तों, बस Cube कर देना है। हम इसके सामने चार का Cube है चौंसठ, सात का Cube हो जाएगा सात सौ उनचास सत्ते तीन सौ तैंतालीस, ग्यारह का Cube हो जाएगा तेरह सौ इकतीस, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है। ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को भी एकदम अच्छे से समझ गए होंगे। पेपर में आएगा तो आप एकदम अच्छे से इस प्रश्न को Solve भी कर लेंगे। कभी कभी दोस्तों इस टाइप के प्रश्न आता है तो क्या करता है, स्क्वायर से रिलेटेड हो जाता है, स्क्वायर करता है। तो ये रहा Cube से रिलेटेड, स्क्वायर से रिलेटेड पहले बता दिया हूं, नेक्स्ट पार्ट में भी आपको स्क्वायर से रिलेटेड बता दूंगा। अगर जो दोस्तों आपको किसी टॉपिक में प्रॉब्लम है, किसी चैप्टर में आप वीक है दोस्तों, तो आप वो चैप्टर के नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा, मैं आपका चैप्टर भी कंप्लीट करा दूंगा। चाहे वो मैथ हुआ, reasoning हुआ, इंग्लिश हुआ, जीएस हुआ, जो भी हुआ दोस्तों, या मैथ में कौन सी चैप्टर वीक है, परसेंटेज, प्रॉफिट लॉस, डिस्काउंट, जो भी हुआ दोस्तों आप नीचे कमेंट कीजिएगा। Reasoning में भी कोई आपका चैप्टर वीक है दोस्तों तो आप नीचे जरूर कमेंट कीजिएगा, मैं आपका चैप्टर भी एकदम पूरा कंप्लीट करा दूंगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सारे प्रश्नों को एकदम अच्छे से समझ गए होंगे। दोस्तों अगर जो इन सब प्रश्नों की पीडीएफ चाहिए अगर जो आपको, तो आप क्या कर सकते हैं, आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोस्तों टेलीग्राम का लिंक दिया हूं, टेलीग्राम को आप जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा दोस्तों, जुड़ जाइएगा ताकि आपको समय समय पर उस पर इंपॉर्टेंट मैं पीडीएफ देता रहूँ तो उसकी नोटिफिकेशन भी आपको मिलता रहे। तो दोस्तों ये सब प्रश्न आपको अच्छे लगे हैं तो वीडियो को दोस्तों लाइक जरूर कीजिएगा। लाइक वाला दोस्तों सिंबल इस टाइप से बना होगा, यहाँ पे आप क्लिक कर सकते हैं। वीडियो को पसंद आई हो तो लाइक दोस्तों जरूर कीजिएगा क्लिक करके। और दोस्तों शेयर वाला सिंबल इस टाइप से होगा, यहाँ पे क्लिक करके दोस्तों इस वीडियो को आप शेयर कर सकते हैं। फेसबुक, व्हाट्सएप, टेलीग्राम जितने भी दोस्तों आपके पास स्टडी ग्रुप हो, शेयर इस वीडियो को जरूर कीजिएगा। और जो दोस्त इस चैनल पर नए हैं, जिनको दोस्तों हमारे वीडियोज की नोटिफिकेशन नहीं मिलती है, नीचे दोस्तों रेड कलर का इस टाइप से SUBSCRIBE लिखा होगा, आप यहाँ पे क्लिक करके चैनल के साथ दोस्तों जरूर जुड़ जाइए। और बगल में दोस्तों बेल आइकन का सिंबल बनेगा, बेल आइकन पर प्रेस करके बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिएगा, तो बेल आइकन इस टाइप से दिखने लगेगा। इससे क्या होगा दोस्तों, मैं जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियो डालूंगा उसकी आप तक नोटिफिकेशन मिलेगी, ठीक है, यानी आप तक मैसेज आएगा दोस्तों। तो SUBSCRIBE और बेल आइकन पे प्रेस दोस्तों जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में और भी महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।